Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग को एक नया topic M S C second year zoology का, जिसका नाम है pairdfin, और जो एग्ज़ाम में हमेशा शॉर्ट नोट्स में पूछा जाता है। जैसा कि एग्ज़ाम पास आ गए हैं तो आप लोग सबसे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है उस पर ध्यान दीजिए, उसी को पढ़िए। ओके, तो हमारा जो टॉपिक है उसका नाम है pairdfin. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो हमारा टॉपिक है pairdfin, उसको फुल डिटेल में हम लोग स्टडी करते हैं। तो pairdfin, pairdfin, pairdfin जो होती हैं वो जैसा कि फिगर में दिखाया गया है कि मछली के जो पंख होते हैं उसे ही बोलते हैं paired fin. Okay, fins are distinctive anatomical feature composed by bony spines or rays producing from the body of a fish. तो pairdfin जो है वो मछली के शरीर से निकलने वाली हड्डी, हड्डी जिसे बोलते हैं रीढ़ की हड्डी, ओके, रीढ़ की हड्डी से बनी विशिष्ट शारीरिक विशेषता होती है। जो pairdfin होती है वो मछली के शरीर से निकलने वाली हड्डी की रीढ़, सॉरी, रीढ़ की हड्डी से बनी एक विशिष्ट शारीरिक संरचना होती है। जैसा कि इसमें लिखा गया है, fins are distinctive anatomical features composed of bony spines or rays protruding from the body of a fish. Okay, and इसके बाद है they are cover with, with skin and jointed together either in a webbed fashion as seen is in most bony fishes और सिमिलर टू ए फ्लिपर। तो वे त्वचा से ढकी होती हैं और या तो एक वेब्ड फैशन में एक साथ जुड़े जाती हैं। तो ये, ये मतलब इसकी pairdfin में बॉडी होती है, ये कवर्ड होती है और ये वेब्ड फैशन में एक दूसरे से जुड़ी होती हैं या एक फ्लिपर के समान होती हैं। जो फिन्स हैं या तो एक फ्लिपर के समान होती हैं। तो ये जो है कि pairdfin जो है वो मछली से, मछली के शरीर से निकलने वाली हड्डी, हड्डी की बनी एक विशेष संरचना होती है। इसकी विशेषता यहाँ बताई जा रही है। वे त्वचा से ढकी और या तो एक वेव फैशन में के साथ जुड़ी एक फ्लिपर के समान होती है।
और apart from the tail or caudal fin, fish fins have no no direct connection with the spine and are support supported only by muscles. They principal function to the help of fish swim. तो जो इसकी पूंछ होती है, जो मतलब पूंछ होती है फिश की, वो पंख के अलावा मछली के पंखों या रीढ़ से कोई संबंध नहीं होता है उसका। ओके, जो इसकी पूंछ होती है उससे मतलब रीढ़ की हड्डी से कोई संबंध नहीं होता है और केवल मांसपेशियों द्वारा मांसपेशियों द्वारा ये जुड़ी होती हैं और उसका मुख्य कार्य मछली के जो तैरने में, स्विम करने में काफ़ी ये हेल्पफुल होता है। क्या हेल्पफुल होता है? मतलब जो फिन्स हैं वो स्विम करने में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। Fins located at different place on the fish serve different purpose such a moving forward, turning, keeping an upright position or stopping. Most fish used fin when swimming. Flying fish use proto protectal fins are gliding. तो मछली पर अलग-अलग जगहों पर इस स्थित पंख अलग-अलग उद्देश्यों की पूर्ति करती हैं, जैसे कि आगे बढ़ना, मुड़ना, सीधे स्थिति बनाए रखना। अधिकांश मछलियाँ तैरते समय पंखों का उपयोग करती हैं। उड़ने वाली जो मछलियाँ होती हैं वो ग्लाइडिंग के लिए प्रोटेक्टल पंखों प्रोटेक्टल पंखों का यूज़ करती हैं। ओके, तो ये हमारा हुआ हमारा जो टॉपिक है pairdfin. तो एक बार फिर से जान लीजिए, जो pairdfin होते हैं वो मछली के तैरने में काफ़ी हेल्प करते हैं। ये रीढ़ की हड्डी से जुड़े होते हैं। इसकी जो त्वचा होती है वो कवर्ड होती है, जो वेव फैशन में एक दूसरे के साथ एक फ्लिपर के समान जुड़ी होती है। इनकी जो पूंछ होती है पंख के पंख के अलावा जो इनकी पूंछ होती है उनकी रीढ़ के सम रीढ़ की हड्डी से कोई संबंध नहीं होता और उसका मुख्य कार्य तैरने में मदद करता है। तो मछली के अलग-अलग जगहों पर स्थित जो पंख होते हैं वो काफ़ी हेल्पफुल करते हैं, जैसे आगे बढ़ने में, मुड़ने में, सीधी स्थिति बनाए रखने में। अधिकांश मछलियाँ तैरते समय पंख का यूज़ करती हैं और मछलियाँ ग्लाइडिंग के लिए प्रोटेक्टल पंखों का भी यूज़ करती हैं। तो ये जो आज का हमारा टॉपिक है pairdfin, यहीं जाके एंड होता है। अगर आप लोग को pairdfin से संबंधित कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप लोग comment box में कमेंट कर सकते हैं। एंड ऐसी ही जानकारी के लिए आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Dipika_Zoology_Classess। एंड हमारे Telegram चैनल को भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thanks for watching.